Lightroom CC mobile, जो कि आज के दिन में मोबाइल में फोटो एडिटिंग के लिए सबसे बेस्ट एंड पावरफुल एप्लीकेशन है, जिसके अंदर आप अपने RAW फोटोज़ को भी प्रोसेस कर सकते हो। क्योंकि जो जेपेग फोटोज़ होते हैं उसको तो कोई भी फोटो एडिटर ओपन कर सकता है, प्रोसेस कर सकता है और एडिट करने के बाद आपको एक अच्छा आउटपुट image भी दे सकता है। पर जो RAW फोटोज़ होते हैं उसको हर एक फोटो एडिटर ओपन नहीं कर पाता है। अगर ओपन कर भी लेता है, फोटो एडिट करने के बाद फोटो का जो आउटपुट क्वालिटी है उसको बहुत ही ख़राब कर देता है। जैसे कि स्नैपसीड के अंदर मैं एक RAW photo को एडिट कर रहा था, फोटो तो अच्छी तरीके से एडिट हो रहा था, पर एडिट के बाद फोटो का जो क्वालिटी है वो बहुत ही ख़राब हो गया। यानी कि फोटो का जो शार्पनेस है उसको पूरा ही ख़राब कर दिया स्नैपसीड ने। ओरिजिनल फोटो में जो शार्पनेस था उससे भी काफ़ी ख़राब शार्प फोटो मुझे देखने को मिला। तो स्नैपसीड ने मेरे फोटो की शार्पनेस को पूरा ख़राब कर दिया। तो Lightroom के अंदर भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम होता है कि नहीं, इस चीज़ को हम टेस्ट करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर हम एक रॉ वाइल्ड लाइफ फोटो को Lightroom के अंदर एडिट करेंगे, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे होंगे जो लोग एक कैमरा खरीदने के बारे में सोच रहे होंगे और अपने जो फोटोज़ है उसको मोबाइल के अंदर ही प्रोसेस करने के बारे में सोच रहे होंगे। तो ऐसे में अगर आप RAW फोटोज़ कैप्चर करते हो तो उन फोटोज़ को Lightroom Mobile किस तरीके से हैंडल करता है, किस तरीके से एडिट करता है, या फिर एडिट करने के बाद जो आउटपुट image क्वालिटी है वो कैसा निकल के आता है, इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है। तो यहाँ पर हम एक रॉ वाइल्ड लाइफ फोटो को एडिट करेंगे, Lightroom Mobile के अंदर एडिट करेंगे और Lightroom PC के अंदर एडिट करेंगे और दोनों को साइड बाय साइड कंपेयर करके देखेंगे फोटो का जो क्वालिटी है वो कैसा निकल के आता है।
तो ये रहा हमारा RAW photo जिसको कि हम एडिट करने वाले हैं। ये एक किंगफिशर बर्ड का फ़ोटो है जिसको कि मैंने अपने निकॉन डी पचहत्तर सौ कैमरे के साथ 70 टू 300 हंड्रेड mm लेंस को इस्तेमाल करते हुए कैप्चर करे हैं। अगर आप एग्जिट डिटेल्स देखना चाहते हो तो यहाँ पर अभी आपको डिस्प्ले के ऊपर दिख रहा होगा। तो ये एक एन ई एफ फॉर्मेट का RAW photo है। तो अभी हम इस फोटो को एडिट कर लेते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर एडिट के अंदर जाते हैं और सबसे पहले हम इस फोटो को क्रॉप करेंगे। क्रॉप मैं यहाँ पर थ्री इंटू टू के एस्पेक्ट रेशियो पर करूँगा और यहाँ पर मैं काफ़ी ज़्यादा क्रॉप करूँगा क्योंकि हमें सिर्फ और सिर्फ ये किंगफिशर चाहिए। तो यहाँ पर मैं कुछ इस तरीके से इसको क्रॉप कर लूँगा एंड देन यहाँ पर रूल ऑफ थर्ड के अंदर इस किंगफिशर को लेकर के आऊँगा और यहाँ पर से इसको अप्लाई कर दूँगा। दैट्स इट. अभी हमने फ़ोटो को क्रॉप कर लिए। अभी हम जाते हैं लाइट एडजस्टमेंट के लिए। तो लाइट टैब के अंदर सबसे पहला काम जो हम करेंगे, हाईलाइट को थोड़ा कम करेंगे, शैडो को थोड़ा रिकवर करेंगे एंड यहाँ पर वाइट एंड ब्लैक को एडजस्ट करते हुए अपनी फ़ोटो पर थोड़ा कंट्रास्ट क्रिएट कर लेंगे। दैट्स इट. अभी हम कर्व के अंदर जाएंगे और यहाँ पर एक एस सा कर्व बनाते हुए अपनी फ़ोटो में फिर से थोड़ा कंट्रास्ट ऐड कर देंगे। दैट्स इट. उसके बाद हम ग्रीन कलर को थोड़ा चूज़ कर लेते हैं और यहाँ पर से इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं।
दैट्स इट. अभी ये लगभग ठीक है। अभी हम इसको यहाँ पर से डन कर देते हैं। ओके, तो ये हमारा लाइट एडजस्टमेंट हो चुका है। अभी हम कलर टैब के अंदर चलते हैं। यहाँ पर अगर आप एक RAW photo को एडिट करेंगे तो कलर टैब के अंदर जो टेम्परेचर कंट्रोल के लिए आपको स्लाइडर मिलता है वहाँ पर आपको केल्विन स्केल देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप डिटेल में अपनी फ़ोटो का जो कलर टोन या फिर जो वाइट बैलेंस है उसको एडजस्ट कर सकेंगे। तो इस फोटो में आप देख सकते हो फोटो थोड़ा आपको वार्म दिख रहा होगा, तो इसका जो टेम्परेचर है उसको मैं थोड़ा कम कर देता हूँ। अभी ये ठीक ठाक दिख रहा है। यहाँ पर से मैं टिंट को थोड़ा एडजस्ट कर लेता हूँ। दैट्स इट. अभी ये ठीक ठाक है। अभी इस फोटो का जो ओवरऑल कलर है उसको मैं थोड़ा इम्प्रूव कर लेता हूँ, जिसके लिए मैं वाइब्रेंस को इंक्रीज़ करूँगा और सिचुएशन को डिक्रीज़ करूँगा। दैट्स इट. अभी हम मिक्स टूल के अंदर चलते हैं। बैकग्राउंड में येलो कलर है, येलो कलर को थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं। ओके, फिर किंगफिशर के ऊपर ब्लू कलर है उसको भी थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं। किंगफिशर के ऊपर ऑरेंज एंड रेड कलर है उसको भी थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक एक करके सारे कलर को अच्छी तरीके से एडजस्ट कर लिए हैं और यहाँ पर मिक्स टूल के अंदर हमारा सभी काम ख़त्म हो चुका है। अभी हम सिंपली यहाँ पर से इसको डन कर देते हैं। उसके बाद हम चलते हैं इफेक्ट टैब के अंदर। इफेक्ट टैब के अंदर हम टेक्सचर को थोड़ा बढ़ाएंगे, लगभग चार करेंगे। डीहेज को हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे, फ़ोटो, फ़ोटो का जो कलर है उसको थोड़ा पंची बनाने के लिए। और यहाँ पर विग्नेट इफेक्ट को हम थोड़ा ऐड कर देंगे अपनी फ़ोटो में। दैट्स इट. ये हमारा इफेक्ट टैब का काम हो चुका है। अभी हमारा मेन इंपॉर्टेंट काम है डिटेल्स टैब के अंदर। तो डिटेल्स टैब के अंदर हम सबसे पहले इसका जो रेडियस है उसको थोड़ा बढ़ाएंगे एंड देन जो डिटेल्स है उसको भी थोड़ा हम बढ़ा देंगे। आई मीन थोड़ा नहीं, कुछ ज़्यादा ही बढ़ा देंगे। एंड यहाँ पर से अच्छी तरीके से मास्किंग टूल से मास्किंग को एडजस्ट कर लेंगे। अगर आपको मास्किंग टूल का काम पता नहीं है तो इसके ऊपर मेरा एक सेपरेट वीडियो है, ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को आप देख लेना। तो ये अभी हमने अच्छी तरीके से इसको एडजस्ट कर लिए हैं। एंड यहाँ पर जो डिटेल्स है उसको हम थोड़ा और बढ़ाएंगे और शार्पनेस को भी थोड़ा और बढ़ा देंगे। दैट्स इट. अभी ये किंगफिशर काफ़ी ज़्यादा शार्प आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर नॉइज़ तो बिल्कुल ही नहीं आया है, फिर भी हम नॉइज़ रिडक्शन को थोड़ा अप्लाई कर देंगे, लगभग दो या फिर तीन। अब RAW photo में यही फ़ायदा है, आप जो डिटेल्स है उसको काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हो, बहुत ही कम नॉइज़ आपकी फ़ोटो पर आता है। इसका मतलब ये नहीं कि कभी भी नॉइज़ नहीं आता है, नॉइज़ आता है, बट यहाँ पर आप डिटेल्स को काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हो। देन यहाँ पर हम कलर नॉइज़ को थोड़ा अप्लाई कर देंगे, लगभग लगभग तीस के आसपास। दैट्स इट. ये अभी हमारा काम यहाँ पर हो चुका है। अभी हम यहाँ पर ऑप्टिक्स के अंदर चलते हैं, क्योंकि ये एक डीएसएलआर से खींचा गया फ़ोटो है तो इसका लेंस प्रोफाइल करेक्शन को हम यहाँ पर से इनेबल कर देंगे। और इसको इनेबल करने के साथ साथ Lightroom आपके कैमरा और लेंस के बारे में पता कर लेगा और उसको अच्छे तरीके से एडजस्ट कर देगा। एंड देन यहाँ पर से हम रिमूव क्रोमेटिक एब्रेशन को भी इनेबल कर देंगे। दैट्स इट. ये हमारा पहले का फ़ोटो था, ये फ़ोटो अभी हमारा बना है, काफ़ी सही दिख रहा है।
अभी इस फोटो के ऊपर हम कुछ एडवांस लेवल की एडिटिंग कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम एडिटिंग को टेस्ट कर रहे हैं, ना कि इस फोटो को एडिट कर रहे हैं। तो यहाँ पर कुछ हैवी एडिटिंग कर लेते हैं, सिलेक्टिव टूल के अंदर जाकर यहाँ पर कुछ सिलेक्शन कर लेते हैं हम। तो यहाँ पर हमने कोने की तरफ एक सिलेक्शन कर लिए, राउंड सिलेक्शन कर लिए। यहाँ पर हम एक लाइट इफेक्ट ऐड कर रहे हैं अपने फ़ोटो में, दैट्स इट. उसके बाद यहाँ पर हम और एक सिलेक्शन कर लेते हैं नीचे की तरफ से। इसका जो एक्सपोजर है उसको हम थोड़ा कम कर देंगे। सेम तरीके से टॉप राइट कॉर्नर से भी हम एक सिलेक्शन कर लेंगे छोटा सा, इसका भी एक्सपोजर थोड़ा कम कर देंगे, डी एच को थोड़ा कम कर देंगे, दैट्स इट. इसको हम यहाँ पर से अप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पर हमने कुल मिलाकर टोटल तीन सिलेक्शन कर दिया अपनी फ़ोटो के ऊपर। तो ये था हमारा पहले का फ़ोटो और ये फ़ोटो अभी हमारा बना है। तो काफ़ी हैवी एडिटिंग हमने अपनी फ़ोटो के ऊपर करी है। अभी फ़ोटो दिखने में तो काफ़ी सही दिख रहा है, क्वालिटी भी काफ़ी सही है। अभी इसको एक्सपोर्ट कर लेते हैं और Lightroom PC से एडिट की गई फ़ोटो के साथ कंपेयर कर लेते हैं। तो एक्सपोर्ट करने के लिए हम शेयर के अंदर जाते हैं, एक्सपोर्ट एज के अंदर जाते हैं और इन सेटिंग्स को आप फॉलो कर सकते हो जो मैं अपनी हर एक फ़ोटो के साथ करता हूँ। यहाँ पर फ़ोटो का जो फाइल टाइप है वो मैं जेपेग रख देता हूँ and dimension largest available dimension, quality hundred percent, water mark को मैं यहाँ पर से इंक्लूड कर लेता हूँ अपने फ़ोटो में एंड देन यहाँ पर से इसको अप्लाई कर देता हूँ, यानी कि अपने फ़ोटो को सेव कर लेता हूँ।
तो यहाँ पर राइट हैंड साइड का जो फोटो है उसे Lightroom Mobile के अंदर एडिट किया गया है और लेफ्ट हैंड साइड के फोटो को Lightroom PC के अंदर एडिट किया गया है। मैंने दोनों फोटो को देखे, सरप्राइजिंगली दोनों ही रिजल्ट बिल्कुल ही सेम है। यहाँ पर अगर आप क्वालिटी को देखेंगे तो जो शार्पनेस दोनों फोटो में है वो लगभग सेम ही है। Lightroom PC के अंदर जो फोटो मैंने एडिट करे थे उसमें थोड़ा कॉन्ट्रास्ट था, जिसकी वजह से आपको डिटेल्स थोड़ा ज़्यादा दिखाई दे रहा होगा, बट ओवरऑल जो शार्पनेस है दोनों फोटो में बिल्कुल ही सेम है। कहीं कहीं जगह पर Lightroom Mobile से एडिट किए गए फोटो में ज़्यादा शार्पनेस मुझे देखने को मिला है। तो ओवरऑल जो आउटपुट इमेज है दोनों में ही लगभग सेम क्वालिटी का आया है। ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा सरप्राइजिंग है क्योंकि Lightroom Mobile में जो हम एडिट करते हैं वो हम अपने मोबाइल के अंदर करते हैं जिसका स्क्रीन बहुत ही छोटा होता है, और जो एडिट हम अपने Lightroom PC के अंदर करते हैं उसका स्क्रीन बड़ा होता है। तो इस हिसाब से जो डिटेल्स है वो थोड़ा बेहतर होना चाहिए या फिर एडिटिंग PC के अंदर बेहतर होना चाहिए, बट Lightroom Mobile ने जो काम किया है वो बहुत ही कमाल का है। तो फाइनली मैं तो यही कहूँगा कि Lightroom चाहे मोबाइल का हो या फिर कंप्यूटर का हो, दोनों में ही आपको बहुत ही कमाल के रिजल्ट मिल जाएंगे अपनी RAW photo को एडिट करने पर, एंड शार्पनेस भी बहुत ही कमाल का मिल जाएगा।
तो फाइनली मैं आपको यही कह सकता हूं कि अगर आप अपने RAW फोटोज़ को Lightroom Mobile के अंदर एडिट करने के बारे में सोच रहे हो तो आप डेफिनेटली कर सकते हो। अगर आप कुछ ऐसा सोच रहे हो कि एक कैमरा खरीद लेंगे, उससे जो RAW फोटोज़ को हम कैप्चर करेंगे उसको हम Lightroom Mobile के अंदर एडिट करेंगे, तो आप डेफिनेटली एक कैमरा खरीद सकते हो। आप अपने RAW फोटोज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से Lightroom Mobile के अंदर एडिट कर पाएंगे और जो आउटपुट इमेज क्वालिटी है वो भी आपको काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा।
तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा, इससे आपको ज़रूर कुछ नया सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगता है तो लाइक करना, ज़्यादा हेल्पफुल लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोज़ देखने के लिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो पर। Thank you.